इंडिया बना में इंग्लेंड इंग्लेंड ने जड़ दिया है एक सो अठासी पर पांच एकेल राहूल ने यहां अपना चौकों का खाता खोल दिया है तेखिये वो अच्छी गेंदो को नहीं छोड़ रहे हैं तो फुल टॉस तो कहा ही भखशने वाले है यह है केल राहूल स्पेशल यह चस्च शॉट गेंदो को इस दिशा में हवाई यात्रा पे भेजने में कामियाब है यह कामियाब है यह अन भी लीवेबल वाड़ शॉट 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 अफ दे मैच पढ़िया शॉट यहाँ पर इशान किशन का रूम मिला और किसी भी लेफ एंड बले बास होकर रूम मिलेगा तो बैक फुट पे वो कैप में टके लेंगे अच्छा शॉट यहाँ पर इशान किशन का यही इशान किशन का और यह भी कड़क शॉट है मैदान यह बहुत बड़ा है लेकिन शॉट उससे भी ज़्यादा बड़ा यह गें नहीं मिलेगी अब शॉट यह भी अच्छा है फरस अब मिद्विकेट की तरह ब्रिलियन फ्रंट आफ स्को एक और चौका जबर्दस मूट में खेल रहे हैं यही इनका रोल यही इने पसंद है स्पिन के साथ स्पिन के साथ थकेल के गेंद को मिद्विकेट बाउन्डरी में जमा किया थोड़ा सा करेक्शन बाउन्डरी अब तक नहीं दी थी इशान किशन अगर उभर पाए इस शॉट से तो फिर कॉमेंटरी करेंगे मंत्र मुग्द बहुत आला इशान किशन बढ़िया फार्म कंटीन्यू यहां भी शाय दूरी नहीं है और नीचे फिल्डर आ भी जाएंगे मोईनली ने कैच पूरा किया केल राहूल की इस पहतरीन पारी को समाफ किया है मार्क वोड ने पिछला वारा नहीं देख पाए रीपले में क्या आप नया ताजा शॉट देखिए हाँ वी मेदान के बाहर की आवाज थी लेकिन अस्ली व्हूपर बच मेदान पर चल रहे है विशान के शनक चला रहें है शॉट्स की कमी नहीं форм की कमी नहीं क्लैस की कमी नहीं कि अ वो रिस्क का इस्तिमाल और ये गैप भी ढूंटे बार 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 बहुत बढ़िया शौड इस ओवर के पहले दो गें तो में एक शिक्सर आया तो